मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की राधिका मर्चेंट से शादी हो गई है। शादी 12 जुलाई को मुंबई में हुई। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी का जश्न 14 जुलाई को वर्ल्ड जियो सेंटर में हुए ग्रैंड वेडिंग रिसेप्शन के साथ थम गया है। लेकिन इस शादी की सुर्खियां अभी तक नहीं थमी हैं। देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अंबानी परिवार की शादी ने खूब सुर्खियां बटोरी। तीन दिन तक चले इस शाही समारोह में देश दुनिया की कई मशहूर हस्तियों ने शिरकत की। बॉलीवुड कलाकारों ने भी अंबानी परिवार के जश्न में चार चांद लगा दिए। शादी में बॉलीवुड एक्टर मीजान जाफरी ने भी शिरकत की। वो ग्रैंड वेडिंग के हर फंक्शन में नजर आए। अब दावा किया जा रहा है कि उन्हें अंबानी फैमिली ने करोड़ों रुपए का गिफ्ट दिया है। ये दावा किया है सोशल मीडिया पर बॉलीवुड से जुड़े अपने अनोखे और विवादित दावों के लिए चर्चा में रहने वाले और ख़ुद को फिल्म क्रिटिक कहने वाले कमाल राशिद खान यानी कि के आर के ने। सोशल मीडिया पर के आर के काफ़ी एक्टिव रहते हैं। तो अक्सर ही एक्स पर चर्चा में आने वाले ट्वीट करते रहते हैं। कभी उन्हें अपने ट्वीट्स पर खूब ट्रोल भी होना पड़ता है। ऐसा ही हाल में उनके हालिया ट्वीट से हो रहा है। दरअसल इस ट्वीट में केआरके ने दावा किया कि जावेद जाफरी के बेटे एक्टर मीजान जाफरी ने राधिका को अनंत से इंट्रोड्यूस करवाया था और उन्हें इसके लिए बहुत तगड़ा गिफ्ट भी मिला है। केआरके ने अपनी एक्स पोस्ट में दावा करते हुए लिखा कि एक्टर जावेद जाफरी के बेटे मीज़ान जावेद जाफरी मुंबई के बांद्रा के संधू पैलेस में रह रहे हैं, क्योंकि मुकेश अंबानी ने 30 करोड़ रुपए का शानदार अपार्टमेंट गिफ्ट किया है। असल में मीज़ान ने ही राधिका मर्चेंट को अनंत अंबानी से मिलाया था। कुछ भी हो सकता है। केआरके की इस पोस्ट की काफ़ी चर्चा हो रही है। इस पोस्ट पर बड़ी जल्दी लोगों ने दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी है। लोग सोच रहे हैं कि क्या सच में अंबानी ने कुछ ऐसा किया है, लेकिन मीजान के पिता और सीनियर एक्टर जावेद जाफरी ने इस पोस्ट पर रिएक्ट करके तमाम तरह की बातों पर ब्रेक लगा दिया है। जावेद ने लाफिंग इमोजी के साथ केआरके की पोस्ट का जवाब देते हुए लिखा, कुछ भी। जावेद जाफरी के जवाब के बाद कई सोशल मीडिया यूजर्स भी केआरके की टांग खिंचाई करते हुए नजर आए। एक यूजर ने लिखा, केआरके अभी भी व्हाट्सएप फॉरवर्ड में विश्वास रखते हैं। एक और यूजर ने लाफिंग इमोजी के साथ लिखा, इसका हर ट्वीट ही कहता है कुछ भी हो सकता है। केआरके के दावे और उस पर बने मजाक से हटके मीजान जाफरी रियल में अनंत अंबानी के बेहद खास दोस्त हैं। वो पूरे महीने अनंत की शादी से जुड़े फंक्शंस में लगातार हिस्सा लेते हुए नजर आए। आपको बता दें कि मीजान ने डायरेक्टर संजय लीला भंसाली के असिस्टेंट के तौर पर करियर की शुरुआत की थी। उन्होंने साल 2019 में भंसाली के प्रोडक्शन में बनी फिल्म मलाल से डेब्यू किया था। इसके बाद वो हंगामा टू, पद्मावत और बाजीराव मस्तानी जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं। आखिरी बार मीजान को यारिया टू में देखा गया था। ये फिल्म साल 2023 में रिलीज हुई थी। फिलहाल इस खबर में इतना ही।